Question number 35 है, which of the following is correct. आपने बताना है इन पांच ऑप्शनों में से कौन सी एक्सप्रेशन आपका ठीक है। ठीक है, वन बाय वन चेक करते हैं। सबसे पहले ए एक्सप्रेशन पकड़ते हैं। ए में क्या बोला है, V multiply T star P means P is the maternal uncle of V. इस एक्सप्रेशन में आपने क्या बताना है, क्या जो पी है वो मामा है वी का, चेक करना है आपने। ठीक है, तो चेक करते हैं, पहले दो पकड़ते हैं, V multiply T, V multiply T, फिर अगले दो पकड़ने हैं T star P, T star P. इनमें से जो रिलेशन है इनके बीच में पता कर लेते हैं। मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कहाँ पे आया है, मल्टीप्लाई हमारा ये रहा, पी मल्टीप्लाई क्यू का मतलब क्या है, P is daughter of Q, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, V is daughter of T. V क्या है, बेटी है किसकी, टी की। ओके, नेक्स्ट है टी स्टार पी। स्टार का मतलब क्या है, यहाँ पे ये रहा स्टार, स्टार का मतलब क्या है, P is sister of Q, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, पी स्टार क्यू का मतलब क्या है, P is sister of Q, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, T is sister of P. Okay, ये हमने इसमें से इंफॉर्मेशन निकाल ली। अब इसको हम प्लॉट करते हैं, देखते हैं। V is daughter of T, V बेटी है, बेटी नीचे आएगी, बेटी है तो माइनस लगाओ उसके ऊपर, उसका जेंडर फीमेल है, किसकी बेटी है, टी की, टी ऊपर आ जाएगा। आगे है T is sister of P, T बहन है, टी के ऊपर लगाओ माइनस, किसकी बहन है टी, पी की, पी साथ में बना लो। पी के जेंडर के बारे में नहीं पता, बस इतना ही बताया कि जो पी है उसकी टी क्या है, बहन है। ठीक है, अब हमें चेक करना क्या है, चेक ये करना है कि P is maternal uncle of V, क्या जो पी है वो वी का मामा है, आ, नहीं बता सकते क्योंकि पी का जेंडर ही नहीं पता हमें, पी मेल है फीमेल है हमें नहीं पता, इसलिए हम ये नहीं कह सकते जो वी, पी है वो वी का मामा है। अगर मैं चेक करूँ तो लग क्या सकता है, देखो वी की माँ कौन है, टी, टी का जो पी है तो भाई होगा या फिर बहन होगा। तो यहाँ पे जो इस, इसके साथ, पहले ऑप्शन के साथ जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा पी इज मामा बन सकता है, या तो maternal uncle बनेगा अगर इसका जेंडर मेल होगा, maternal uncle, या फिर क्या बनेगी, या तो मामा बनेगा या फिर बनेगी मासी, मैटरनल आंट, मतलब कि या फिर क्या बनेगी, आंट बनेगी। ठीक है, या तो पी मामा बनेगा या फिर पी क्या बनेगी, मासी बनेगी, मौसी बनेगी, क्योंकि माँ की, माँ की बहन कौन होती है, मौसी, और माँ का भाई कौन होता है, maternal uncle, मामा। ठीक है, तो पहला जो ऑप्शन है हमारा वो क्या हो गया, गलत हो गया। ठीक है, अब सेकंड ऑप्शन चेक करते हैं। सेकंड ऑप्शन है D question mark V multiply T. इस एक्सप्रेशन में से हम रिलेशन निकालते हैं तीनों के बीच में। पहले हम लिखते हैं डी क्वेश्चन मार्क टी, फिर दूसरा है V multiply T, V multiply T. Okay, question mark का मतलब क्या है, क्वेश्चन मार्क का मतलब है Q is mother of P. हाँ, यहाँ पे पी क्वेश्चन मार्क क्यू था, उसका मतलब क्या था, Q is mother of P. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, T is mother of D. Okay, क्योंकि उल्टा था ना, या आपने ये चीज़ बड़ी ध्यान रखना है, बड़े ध्यान से लिखना है कि जब भी एक्सप्रेशन में कुछ भी हो, यहाँ पे आपने चेक करना है कि पहले पहले वाली चीज़ पहले आ रही है फिर या फिर दूसरे वाली, इनमें से दूसरे वाली चीज़ यहाँ पे पहले आ रही है। यहाँ पे देखो क्यू बाद में था, पी क्वेश्चन मार्क क्यू वो पहले आया है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे टी पहले आएगा। आगे है V multiplies T, V multiply T का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई देखते हैं कहाँ पे मल्टीप्लाई हमारा ये रहा, तो पी मल्टीप्लाई क्यू का मतलब क्या था, P is daughter of Q, ये ठीक है बिल्कुल सीधा है, पी पहले आया क्यू बाद में आया, तो पी पहले आ रहा है क्यू बाद में आ रहा है, तो हमारा वी पहले आएगा, V is daughter of T. अब इसको प्लॉट करते हैं, देखते हैं। मैंने पहले डी बना लिया, उसकी माँ कौन है, टी, टी ऊपर बना लो और टी के ऊपर लगा लो माइनस, क्योंकि उसका जेंडर क्या है, फीमेल, जो माँ होती है वो फीमेल होती है। दूसरे में हमें पता लगा है V is daughter of T, जो वी है वो बेटी है किसकी, टी की, तो वी भी नीचे आएगी, वी के ऊपर लगाओ माइनस क्योंकि उसका जेंडर क्या है, फीमेल है, वो बेटी है टी की, ठीक है। डी के जेंडर के बारे में आपको नहीं पता है, ओके, हमें चेक क्या करना है, हमने ये बताना है जो डी है वो ग्रैंड डॉटर है टी की या नहीं, नहीं। यहाँ पे तो जो डी है उसके बारे में आप बता ही नहीं सकते, पर इतना कह सकते हो जो डी होएगी, जो डी होएगी वो या तो टी का बेटा होगा या फिर बेटी होएगी, क्योंकि जेंडर दो ही हो सकते हैं, या फिर मेल हो, मेल होएगी या फिर फीमेल होएगी। टी डी की माँ है तो डी क्या होएगा, टी का या तो बेटा होएगा फिर बेटी होएगी, तो इससे ये गलत हो गया सेकंड भी, क्योंकि इसमें हमारा क्या आ रहा है, जो डी है वो क्या है, सन और डॉटर। यहाँ इस सेकंड से क्या पता लगा, या तो सन होएगी डी या फिर क्या होएगी, डॉटर होएगी, टी की ग्रैंड डॉटर नहीं होएगी। सेकंड भी गलत हो गया। अब थर्ड चेक करते हैं। थर्ड ऑप्शन है L pound M dollar R means R is paternal uncle of L. आपने बताना है कि इस एक्सप्रेशन के हिसाब से जो आर है वो चाचा लगता है एल का। चलो चेक करते हैं सी ऑप्शन। सी में है L pound M, L pound M, इसकी इंफॉर्मेशन निकालेंगे। फिर M dollar R, M dollar R, okay. पहले पाउंड की देख लेते हैं। पाउंड का मतलब क्या है हमारे पास, पाउंड का मतलब है पी पाउंड क्यू का मीन था Q is son of P, ये उल्टे वाला क्यू पहले आया पी बाद में आया, तो एम पहले आएगा, M is son of L. फिर डॉलर है एम डॉलर आर, डॉलर ये रहा, पी डॉलर क्यू का मतलब क्या है, P is brother of P, यहाँ पे गड़बड़ होगी, यहाँ पे क्या आना था, क्यू आना था, तो P is brother of Q, ये सीधा है, पी पहले आया क्यू बाद में आया, तो यहाँ पे क्या आएगा, M is brother of R. अब इसको प्लॉट करते हैं, देखते हैं क्या क्या इसमें से इंफॉर्मेशन निकलती है। एम बेटा है एल का, एल ऊपर बनाओ और नीचे बनाओ उसका बेटा एम, एम के ऊपर लगाओ प्लस, क्योंकि उसका जेंडर क्या है, मेल है। M is brother of R, M brother है किसका, आर का, ये साथ में क्या आ गया, आर, ठीक है। आ, तो हमने क्या बताना है, आपने ये बताना है कि जो आर है वो चाचा है एल का, नहीं गलत है। जो आर है वो तो क्या लगेगा, आर के पहले जेंडर के बारे में नहीं पता, तो आप उसको चाचा तो मीन्स मेल, चाचा मेल होता है, तो वैसे ही गलत हो गए, देखते ही आप इसके ऊपर क्रॉस लगा सकते हो, ये ठीक नहीं है। पर एग्जैक्ट आंसर अगर इसका बताऊँ तो क्या आएगा, एल का बेटा कौन है, एम, और एम का आगे भाई या बहन कौन होगा, आर होगा। तो आर जो होगा वो एल का बच्चा ही होगा, ठीक है। तो वो या तो बेटी होएगी या फिर बेटा होगा। तो जो आर है, आर is paternal uncle नहीं, वो या तो सन होगा या फिर डॉटर होएगी एल की। ओके, ये भी गलत हो गया हमारा। अब डी ऑप्शन चेक करते हैं। डी ऑप्शन है M pound R star D question mark V means M is son of V, ठीक है। इसमें आपने बताना इस एक्सप्रेशन का मतलब क्या ये है कि इसमें एम जो है वो बेटा लग रहा है वी का। चेक करते हैं, चलो। ओके, डी ऑप्शन देखते हैं, दो दो पकड़ते हैं। पहले है M pound R, M pound R, फिर है आर स्टार डी, फिर है डी क्वेश्चन मार्क वी। इनमें से इंफॉर्मेशन निकालते हैं। एम पाउंड आर का मतलब क्या है, पाउंड ये रहा, पी पाउंड क्यू का मतलब था Q is son of P, ये उल्टे वाला क्यू पहले आया पी बाद में आया, तो यहाँ पे आर पहले आएगा, R is son of M. आगे आर स्टार डी, स्टार कहाँ पे आया, स्टार ये रहा, पी स्टार क्यू का मतलब क्या है, P is sister of Q, ये ठीक है। तो इधर क्या आ जाएगा, R is sister of D, ठीक है। अगला है D question mark V, question mark हमारा कहाँ पे आया, ये रहा question mark. P question mark Q का मतलब क्या है, Q is mother of P, ये भी उल्टे वाला, क्यू पहले आया पी बाद में आया, तो इसका क्या बन जाएगा, वी इज मदर, वी माँ है किसकी, ऑफ डी। ओके, चलो इसको प्लॉट कर लेते हैं, देखते हैं क्या बनता है। पहला R is son of M, M का बेटा कौन है, आर, आर बेटा आर के ऊपर लगाओ प्लस, उसका जेंडर मेल है इसलिए मैंने उसके ऊपर लगाया प्लस, आर प्लस आर बेटा है एम का। फिर है R is sister of D. अब बोल रहे हैं कि आर क्या है, सिस्टर है किसकी, डी की। देखो आर का जेंडर तो पहले ही पता लग गया वो मेल है, अब आर सिस्टर कैसे हो सकती है डी की, क्या ये सिस्टर हो सकती है डी की, नहीं, ये तो प्लॉट ही नहीं हो सकता, ये तो सेकंड स्टेटमेंट तो इसमें प्लॉट ही नहीं हो सकती। V is mother of D, V क्या है, डी की माँ है, ऊपर बना लो वी, ये पॉसिबल ही नहीं एक्चुअली, ये वाला जो डी ऑप्शन है इसको आप नहीं बना सकते क्योंकि आर का जेंडर मेल है और दूसरे वाले रिलेशन में आर का जेंडर फीमेल हो रहा है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। तो इसका आंसर क्या आया, E none of these. Okay, इसका आंसर क्या होएगा, ई ऑप्शन होएगा। लेकिन बुक में इसका आंसर डी, डी दे रखा है, ठीक है। वो डी इसलिए दे रखा है, उन्होंने क्या किया है, जब इसका, इसको ना, जब इसको सॉल्व किया उन्होंने, इसको सॉल्व करते हुए यहाँ पे जो पाउंड है उन्होंने इसको डॉलर मान लिया है, मिस्टेक कर रखी है उन्होंने, वैसे यहाँ पे मिस्टेक से आ रखा है। मीन्स ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर अगर हम देखो, अगर हम ऐसे इसको सॉल्व करते हैं, अगर ये जो हमें दिया हुआ है, अगर एग्जाम में ऐसी क्वेश्चन आ जाता है तब तो इसका आंसर क्या आएगा, नन ऑफ दीज, ठीक है। लेकिन इसका जो डी आंसर बन सकता है, तो डी आंसर तब बन सकता है अगर यहाँ पे डॉलर की जगह क्या आ जाए, यहाँ पे डॉलर की जगह क्या आ जाए, पाउंड आ जाए। अगर मैं डॉलर की जगह पाउंड कर दूँ तो यहाँ पे डॉलर की जगह क्या आ जाएगा, पाउंड आ जाएगा। अब इसको बनाते, बनाकर देखते हैं। पाउंड का मतलब क्या है, पाउंड का मतलब P is brother of Q, P pound Q का मतलब क्या है, P is brother of Q. तो एम पाउंड आर का मतलब क्या आ जाएगा, एम इज ब्रदर, एम भाई बन जाएगा किसका, ऑफ आर, ठीक है, M is brother of R. अब इसको दोबारा से प्लॉट कर लेते हैं एक बारी, देखते हैं क्या बनता है, हमारा आंसर बनता है नहीं बनता है। अगर मैं इसको प्लॉट करूं, पहला M is brother of R, चलो देखते हैं, एम है भाई किसका, आर का, ये रहा आर, उसका भाई बना लो एम, एम के ऊपर लगाओ प्लस क्योंकि एम का जेंडर क्या है, मेल। दूसरा R is sister of D, R बहन है, किसकी बहन है, डी की, तो ये डी आ गया और डी के साथ में मैंने आर के ऊपर माइनस लगा लिया क्योंकि आर बहन है। फिर बोला V is mother of D, V D की माँ कौन है, वी, वी के ऊपर लगाओ माइनस क्योंकि वो एक फीमेल है, उसका जेंडर फीमेल है क्योंकि वो माँ है, ठीक है। अब आपसे ये पूछा था कि M is son of V, क्या जो एम होगा वो वी का सन होगा? जी बिल्कुल होगा, जो एम है वो वी का सन होगा क्योंकि जो एम है वो डी का क्या है, भाई है, और डी की माँ कौन है, वी। जो डी की माँ है वही डी के भाई की माँ होएगी, तो एम क्या होगा, वी का सन लगेगा। तो इस तरह जो हमारा डी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे पाउंड की जगह क्या आना चाहिए, डॉलर आना चाहिए, ठीक है। मीन्स अगर ये डी ऑप्शन ऐसे लिखा होता, कैसे, M dollar R star D question mark V, अगर हमारा ये डी ऑप्शन होता तो हमारा आंसर क्या बनता, डी बनता। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डॉलर की जगह क्या है, पाउंड है डी ऑप्शन में, तो हमारा डी ऑप्शन भी इस क्वेश्चन में गलत हो जाएगा और हमारा आंसर क्या बनेगा, नन ऑफ दीज. ओके.